आज बज्जो लिमार इंटेगर का चेप्टर है फास्ट उसकी जो एक्सराइज 1.2 थी उस एक्सराइज में हमने सेकिंड डेफिनेशन ओफ इंटेगरिबिल्टी पड़ी थी तैना उसी में मैं आपको यह बताऊंगे कि हम पार्टेशन किस तरह से ले अगर हमारे पास फंक् पार्टेशन गीवन हो यह पिर एक्स गीवन हो तो हम पार्टेशन किस तरह से ले ताकि हम सेकिंड डेफिनेशन ओफ इंटेगरिबिल्टी एजली लगा पाएं और फिर उसको इंटेग्रेट कर पाएं ठीक है आज वह मैं आपको बताती हूं सबसे पहले मैं एक बाल आपक फिर से बता देते हूं कि स्टट्ट्ट डेफिनेशन में रां पिंटिया करते हसे तो सेकिंड डेफिनेशन हो ति क्ला इनटीू फिर रायां हर लें हो लें कि इसमें जो function होता था, जैसे integration a to b at dx, और जो function है हमारा यहां पर fx, वो defined होता था, closed interval a to b में, और इसका हमें integration sold करना है अगर, तो second definition भी होते हैं, कि जो रिमान सम निकाला था न हमने उस पर लिमिट लगा देंगे, अब रिमान सम क्या था, रिमान सम था हमारे पास, summation r1 to n, f of xjr, delta r, यह था हमारे पास रिमान सम था, जहांब जो यह xjr था, यह arbitrary point होता था, i, r, h sub interval का, ठीक है, i, r, h sub interval का यह हमारे पास partition है, a is equal to x not to, x1 up to xr minus 1, xr up to xn is equal to b, यह हमारे पास एक partition है, इसका closed interval a to b का, चीक है, और इसका जबा, sub intervals बनाऊँगे, तो जो i1 sub interval को बनेगा, बनेगा, x not to x1, फिर आप i2 sub interval बनाऊँगे, वो बनेगा, x1 to x2, इसका जबाए जब आए, r, x sub interval बनाऊँगे, वो closed interval xr minus 1 to xr, यह जबाब के पास, और i, n sub intervals बनाऊँगे तो, xn minus 1 to xn, यह sub intervals आपके पास आपके पास आपके, ठीक है, यह अगर partition है, closed interval a to b का, तो जब आपने sub intervals बनाए तो यह sub intervals बनाँगे, n sub intervals, ठीक है, अब यह n sub intervals जो बने हैं, उसमें हमने यह वाला sub interval, ठीक है, हर एक sub interval मेरी नहीं है, जिसे हम अगर फर्स्ट वाला sub interval लेके चले, i1, तो i1 में क्या लेना है, आपको xj1 एक arbitrary point ले लेना है, ठीक है, arbitrary point आपके इस वाले sub interval में से कोई भी point ले सकते हो, जिसको आप easily solve कर पाओ, इसी तरह से लोगे, ठीक है, तो xj1 आप एक, arbitrary point लो, यहाँ से, similarly यहाँ से xj2, arbitrary point लो, इसी तरह से, जिब आप iR at sub interval लोगे, तो उसमें हमें xjr, arbitrary point लेके चलेगे, ठीक है, तो यहाँ से xjr, जो है, वो कोई भी arbitrary point है, जो कि भी रोंग कर रहे है, इसी आप लिया है, arbitrary point, इस point पर आपको function की value निकालने होती है, fxjr, ठीक है, fxjr निकालने है, delta r का आप बताई है, आपको, length of, iR at sub interval, ठीक है, अब यहाँ से यह होता था, रिमान सम, यह मैंने आपको बता दिया, रिमान सम पे जब आप लिमिट लगा दोगे, limit, n tends to infinity, तो यह आपका integration इस तेक बडा चाहिए, ठीक है, यह आपकी definition होती है, second definition of integrability, एक हमने और किया था, जो exercise 1.1 में, उसके according हमने क्या किया था, कि जो हम जब integration को solve करते थे तो हम यह देखते थे कि यह रिमान इंटेगरेबल है, यह function यह नहीं है, क्या हैं, आपका integration landed ख्लेशन से लिसे हमें, य disp…… Same, निप्व में प्रषा जो हम सणियें, फिर जो हम सद्वित के थे एक हमारे आपका सब्सक्राइब करें अगर आपके पास फॉंक्शन गीवन है और जो कि हमारा इंटरेशन गया इसलो जैंग अब फार्टिशन अगर इन ऐसकते हो अगर कि पैंड करता है एक किse नहीं से लेज़ते हूं ठीक है चलो करते हैं अजय करते हैं अगर ये ओए थेोर्म है थेोर्म की स्टेटमेंट आपके पास if f is Integrable अगर f आपके पास Integrable है और Closed Integrable A to B में यह किसके एकवल होता है वो देखो अब यह दो दो रिजल्स लिख्यों है यहां से आगे और वो दोनों रिजल्स में आपको बताऊंगे कि फंक्शन किस ट्राइप का हो तो आप फस्ट वाला रिजल्ट यूज करोगे और अगर फंक्शन आपके पास एक्स रेस टो पार एम अगरा आ जाता है तो आप सेकिंड वाला रिजल्ट यूज करोगे यहां से तो यह उत्ता है आपके पास लोगे एंड टेंस टू इंफिनिटी जैसा कि यहां पर भी दिक्राइप उसके बाद समेशन आपको यहां पर क्यों आई है ना उसके बाद है एंड एंड और एंड यह वाला रिजल्ट यहां पर जो है ना वह है वह है बी माइरस एक बाए एक आपके पास ही है ठीक है मैं बढ़े इसी को बढ़ा को आपको इसी को एक्स्प्रेंग करते ही समझा रहे को हूँगा अगर आपके पास लोग इंटेवर एक बीमें फोंशन इंटेगरेवल का सब्सक्राइज मां इसका का सब्सक्राइज पार्टीशन देवीर कि म्मेरे एक इंटेज है फिर एप्लस इडी माइनस एवाइ ए एक छिक रिव एक रिप्लस कसलों प्रफिभरा के शिलाए जाय क्लों। दो कृओधों तक A plus यहाँ पर नहीं R minus 1 times B minus A Y N V और next point क्या जाएँ आपके पास यहाँ पर देखें A plus R B minus A Y N आपको कहां तक B तक और B क्या होगा आपके पास A plus N times B minus A Y N यहाँ से N cancels हो जाएगा और B minus A plus A A से cancel हो जाएगा यह B ही है ठीक है तो यह partition लेगा ले सकते हम partition तो ठीक है यह वाले partition लेगी मैंने इस वाले closed अच्छा मैंने इस partition मिलाते time मैंने इस चीज का ध्यान रखा है कि हर एक sub interval की जो length आएगी वो equal रही है आपकी जैसे यहाँ पर first वाले sub interval जब आप बनाऊंगे उसकी length निकालोगे तो B minus A by N ही आएगा आएगा आपके पास फिर second वाले sub interval यहाँ से बनेगा उसकी जब आप length निकालोगे तो B minus A by N ही आएगा आपके पास similarly हर एक sub interval की जब आप length निकालोगे तो B minus A by N ही आएगा आएगा यहाँ आपके यहाँ से हमें क्या करना है देखो sub intervals आप बना लोगे मैं IR sub interval दिखा लोगे IR sub interval मैं लोगे तो क्या जाएगा मारे पास A plus R minus 1 times B minus A by N से कहां तक A plus R B minus A by N यह सब interval बना है आपका IR sub interval ठीक है clear यहाँ तक सबको यह वाला IR sub interval आपको अब हमें क्या करना होता था जब हम second definition of integrity लगाते थे रिमान्स हमके help से जब हम integration solve करते थे तो उसमें हमारे पास यह होता था कि यहां से हमें एक arbitrary point ले रहा होता था जिसको हम XIR बोलते थे ठीक है अब XIR आप अपने simplicity के लिए वैसे तो कुछ भी ले सकते हो इस वाले interval में कोई B value आप ले सकते हो इसलिए हम यह वाला point जो होता है हमारा इसी को क्या ले लेते हैं XIR बाखी लोग कंपल सरी कुछ नहीं है कि आपको यहीं लेना है आप इस वाले इंटर्वल की कोई B arbitrary value ले सकते हो यहां से हमने XIR लेनी के बाद जब हमने अभी जो मैंने definition आपको बंता ही उस definition वे बिच मेह लेकि आका कि अलए कि जो इंटर्वी ब्शें लिए ह sacrific न एटिकर और यहां पे गाउंब एफ देख देख और यहां पे आएग आड़ के यह बताई थी मैंने, अभी अभी जो definition लिखवाई थी, वो यह थी, अभी इस definition के बाद देखना है, बाराग, यहां से जो मैं आगे solve करोगे, तो integration A to B, Fdx, यहां से देखना एक बारा, यह जो FdxR है, मुझे बार-बार B-A by N न लिखना पड़े, और अगर आप लिखना चाहते हैं, तो लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है, कि आपको H ही put करना है, H के लिखना है, और कुछ भी put कर सकते हैं, ठीक है, तो यहां पर, माल यह मैं put कर दू, यहां पर बच्चों एक बार बताना, F of XJR, ठीक है, तो XJR के आजएगा, A plus RH, ठीक है, तो यहां पर आएगा, F of XJR के वैले put की, A plus RH, और फिर यहां पर यहां पर देल्टा R, डेल्टा R, जो हमारा निकलेगा, वो मैंने बताया, कि हर सब इंटरवल की जो लेंद आएग जो पार्टिशन यहां वो इसी तरह से लिए है, तो जब आप लेंद निकालो गया, यार, इस सब इंटरवल की, वो भी आपके पास क्या जाएगी, B minus A भाई है, और उसको आपने पूट कर दिया, H, तो यहां से, डेल्टा R के वैले क्या आगी, H, तो उस H को यहां लिक द बार है आपको, कि बार-बार आपको यह पार्टिशन ना लिखना पड़े है न, और फिर उसके सब इंटरवल्स ना बना के लिखने पड़े, सब इंटरवल्स बना के फिर लेंद ना निकालने पड़े आपको, फिर कोई आर्बिटरी पॉइंट आप लोगे है न, तो उसक कि सब इंटरवल की लेंद है हमारे पास ठीक है बाती प्रोसीजर वही है जो मैंने आपको सेकंड डेफिनिशन ओफ इंटेगरिविल्टी आपको कराई है वहीं से निकला है यह रिजल्ड है तो वहीं तो है बस उसकी थोड़ी से नोडिशन चेंज करती है आप रहे लिए उस इस चीज का देहांदिक में आपको कि यह जो रिजल्ड आ है ना यह जब हमने पार्टिशन यह वाला लिया है ना कि a a plus b minus a y n मतलब कौन सा पार्टिशन लिए हमने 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 पार्टिशन लिए है बच्चों a a plus h इस ने पूट कर दिया ना आपने a plus h फिल a plus 2 h यह आपको a plus n h यह वाला पार्टिशन जो आप लेके चल रहे हो यह पार्टिशन तो उस केस में आपका रिजल्ट यह बन गया है ठीक है इंटिग्रेशन अगर f इंटिग्रेबल है उन ग्लोज इंटर्वल एंटो भी तो यह रिजल्ट होता है इंटिग्रेशन सोट रहे ह उसके बाद जो सेकेंड वाला रिजल्ट है वह करबाद देखते हूं उसमें क्या है आपके पास देखो उसमें एक चीज है कि इसटीज फॉंक्शन आपका इंटिग्रेबल है सेम है इस एप इस एंटिग्रेबल उन चोज ही जंगर a to b यह जो प्रुट आदो को कौनका उसके अकोर्डिन जब आप इंटिग्रेशन को सोटवाए रिए इंफिनिटी उसके बाद समेशन और इस फ्राइब कि एक पर आएगा और यहां से आपके पास आएगा यहां पर जो लेंद होती है सब इंटरवल कि यहां पर जो लेंद था है कि वह आएगी एच आपके पास है यह आपके पास है यह आपके पास आपके पास्ट नहींट कहए वह था पिकला यहां पर अपने क्या किया है जो पार्टिशन है न हो पार्टिशन चेंज करती है जो छो डिट्रों तो बन गया था अब की बार हम क्या कर रहे हैं वह वाला पार्टिशन ना लेके हम पार्टिशन दूसरा लेके चल रहे हैं तो उसको जब आप नंप्गाना होगा जाएगा आपका रजब्ट आप इस तरह से हुआ है यहां पर चलह मृम पार्टिशन लेंके प्लोज़ हिएट आपको लैना है शाया मेंदे ओर। यहां पर A, H raised to power N, जो पर आपका B टेग है, अब की बार partition जो लिए है, मैंने closed interval A to B का, वो ही यह वाला partition लेगे चले, टेक है, अब यह partition लेए के बाद, जो आप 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 सब interval होगे, तो क्या आपके पास A, H raised to power R minus 1, 2, A, H raised to power R, यह आपके पास, जो आए, आ रहाया, सब interval जो बना होग भी ही आगया, अब इस सब interval भी आपको लेंगे निगा रहागी है, तो length लेंगे, डेल्टा आर्ट सानिका पर देथी मैं, क्या जो बार, A, H raised to power R minus, A, H raised to power R minus 1, जो आपके लेंगे, length आपके लेंगे, लेंगे, आरेज सब interval के लेंगे, यह वालो उत्तल्स कौन जर्टी वालो सेट्सक्ट्ट से अम इस संपते हैं आप देखों जो मैंने आपको फोर्मुला बताया था वो क्या था integration here to bfbx is equal to limit nishi to infinity summation r h 1 1 to m f of jr delta r ये दाप second definition of integrability जे रिमान सम्पे आप लिमें रहा हाँ यहां पर समगेशन लगेगा आ इस पॉन नगेगा अब एफ of X er क्या लिए है अपर अब यहां से अगर H देखना चाहें हम कि H क्या है अमारे पास तो यहां से बारे नितलेगे जब यह पार्ट फिनली आता ते इसका यह था है एक है तो यहां से आप लिख भी देना वेर यहां तो यह आपके पास इसले यही आपका सेकेंड रिजर्ट ठीक है तो इस तरह आपको करने हैं अब यह आपको बता देते हों कि किस तरह का फंचन होगा तो आप क्या वह से वाला पार्टिशन लेकर चलोगे और पूंस अरुद्ट आप लगाएं ठीक है अगर आपके पास हो E raised to power x dx integration a to b sin x dx integration a to b ठीक है फिरो को सेक्स हो या फिर x raised to power m हो जहां पर हो आपके पास integration a to b cos dx फिर integration a to b x raised to power m dx लेकिन यहां पर एक condition है कि जो आपका m है वो small positive integer होना चाहिए ठीक है तो उस case में तो आप link देखें में where m is a small positive integer ठीक है यह यह condition है तो अगर इस type के functions आपके पास है तो उस case में आपको क्या यूज करने है उस case में आपको जा फिर integration a to b raised to power 2x dx ठीक है इस type का अगर कोई भी question आपके पास given है मच्चो तो उस case में आपको जो यह result 1 मैंने अभी कराया है आपको उसमें partition क्या लिया था a, a plus h, a plus 2h, up to a plus nh वो वाला partition आपको लेना है और उससे आपका जो first वाला result बना था उसका use करके इस type के functions को के integration को solve कर लेना है ठीक है उसके बाद यह तो है आपका first type वाल यह लड़ेना है ठीक है first जो result है इस type के जो अगर function है उनका integration करने के लिए बोल दिया जाए तो वो वाला partition आपको ले लेना है और solve कर लेना है उसके बाद अगर आपके पास second वाला result है आपका जो यह वाला result है यह वाला result इस type के function के लिए use होता है integration यहां पर बता देते हैं यह आपका integration a to b x raised to power m dx इस type के integration को solve करने के लिए इस वाले result का use करते हैं negative integer भी हो सकता है यहां फिर fraction भी हो सकता है ठीक है तो फिर्म के लिए हम क्या यूज करेंगे यह जो second वाला result हमारा है इसका यूज करके हम अपने question को solve कर लें ठीक है इसके जो डाउट्स आहिए exercise 1.2k वह मैं भी solve करा देते हूं आपको और अगर आपको कोई भी doubt आ रहा है तो आप comment section में बता सकते हो मैं वह आपको solve करके समझाते हूं clear करते हूं ठीक है thank you subscribe कर देना आप चैनल को और like भी कर देना शेयर भी कर देना